हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tech Boy Mukesh में। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में लाइव प्रूफ मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Vivo T1 Pro के फ़ोन में अपने नोटिफिकेशन बार में या तो कहीं स्टेटस बार में रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और डेली डाटा यूजेज कैसे शो करेंगे। आप अपने स्टेटस बार में देख सकते हैं आपने कितना एमबी यूज़ किया है। जैसा कि आप लोग जानते हैं Vivo T1 Pro में ये फीचर नहीं दिया हुआ है, इसलिए आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है internet speed meter. Internet speed meter search करने के बाद इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, लेकिन ध्यान रहे डाउनलोड करने से पहले वीडियो को लाइक करके आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है Vivo T1 Pro data usage. इसके बाद ही इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। Vivo T1 Pro data usage लिख के डाउनलोड करिए। इसके बाद ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको लिस्ट वाइज देखने को मिलती है किस तारीख को आपने कितना एमबी यूज़ किया, लेकिन हमें स्टेटस बार में शो करना है, हमें यहाँ पे नहीं देखना है। तो यहाँ पे आप लोग राइट साइड में देखेंगे ऊपर की तरफ थ्री डॉट आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। थ्री डॉट पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पे स्टॉप कर सकते हैं, इसको रीसेट कर सकते हैं और सबसे पहला ऑप्शन है प्रेफरेंस का। तो यहाँ पे आपको प्रेफरेंस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे बहुत से ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पे ऊपर से तीसरे नंबर पर देखेंगे तो यहाँ पे शो अप डाउन स्पीड का ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल जाता है। आपको इसको चेक कर देना है, यानी क्लिक कर देना है। अब आपके नोटिफिकेशन बार में रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और डेली डाटा यूजेज दोनों दिखाई देंगे। तो चलिए इस एप्लीकेशन को हम क्लोज कर देते हैं। यहाँ पे आ चुके हैं प्ले स्टोर पे। अब यहाँ पे स्लाइड करके आपको दिखा देते हैं internet speed meter द्वारा यहाँ पे देख सकते हैं रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और कितना एमबी हमने यूज किया है, वाईफाई कितना एमबी यूज किया है, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो दो गाइस है ना काफ़ी कमाल की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।